सिक्षा के छेतर में करियर बनाने के एक्चुक युवाओं से बिहार लोकसेवा आयोग ने 170,461 पदों पर आवेदन आमंद्रित किये हैं आप प्राइमरी माध्यमिक या उच माध्यमिक टीचर बनने की ख्वाहिस रखते हैं तो जानते हैं इस वेकंसी के बारे में थोड़ा से विश्तार से इस वीडियो के माध्यम से बिहार लोकसेवा आयोग ने बिहार में सिक्षेकों के 170,461 पदों पर भरती का नोटिफिकेशन जारी किया है इस बहाली परकिरिया के तहद प्राइमरी टीचर, माध्यमिक टीचर और उच माध्यमिक टीचर की नियुक्ति की जाएगी चैनित उमीदवारों का प्रोवेशन पिरियड दो वर्स का होगा जिसे परफॉर्मेंस के आधार पर एक वर्स और बढ़ाया जा सकता है स्क्रीन के उपर आपको प्राइमरी टीचर, माध्यमिक टीचर और उच माध्यमिक टीचर की संख्या अलग-अलग दिख रही होगी कक्षा एक से पांच तक प्राइमरी टीचर के लिए इंटर्मीडियर के साथ डियलेड और सीटेट या बिहार टीटी पेपर वन पास करने वाले अभिर्थी आवेदन कर सकते हैं कक्षा नौ से दसवी के लिए ग्रेजवेशन बियर और स्टेट टीटी पेपर वन पास उमिदवार आवेदन कर सपाएंगे वहीं ग्यारवी तथा बारवी के लिए पोस्ट ग्रेजवेशन बियर और स्टेट टीटी पेपर टू पास होना आवस्यक है कम्प्यूटर विज्ञान विशाय के लिए बीट की योगिता अनिवारे नहीं है उम्र में 8 साल की चूट मिलेगी वर्स 2012 से पहले नियोजित सिक्षत जो दक्षता परिक्षा पास है उन्हें बिहार टेटी सीटेट या स्टेट टेट पास होने की जरूरत नहीं है अगर कोई अभिर्थी तीनों पदों की योगिता रखता है तो वो तीनों पदों के लिए आवेदन कर सकता है तीनों पदों के लिए परिक्षा अलग-अलग दिन होगी प्रात्मिक विद्याले के अध्यापक के लिए नियुन्तम आयू 18 वर्स है और माधिमिक तथा उच माधिमिक विद्याले के लिए नियुन्तम आयू 21 वर्स निर्धारित की गई है अधिक्तम आयो की सीमा अनारक्षित वर्ग के लिए 37 वर्ग, आरक्षित रूप से कमजोर वर्ग, पिछले वर्ग की महिलायम अनारक्षित महिला के लिए 40 वर्ग और अनुसूचित जाती तथा अनुसूचित जन जाती के लिए 42 वर्ग निर्धारित है। आरक्षन का लाब केवल बिहार के मूल निवासियों को मिलेगा। सिक्षक के इन पदों पर नियुक्ति लिखित परिक्षा के माध्यम से की जाएगी। परिक्षा वस्तुनिष्ट प्रकार की होगी। परिक्षा का आयोजन 19, 20, 26 और 27 अगस 2023 को किया जाएगा। परिक्षा भासा, सामान अध्यन, विसे एवं सामान अध्यन से संबंदित प्रशनों पर आधारित होगी। भासा का एक सामान प्रशन पत्र होगा, जो 100 अंगों का होगी। सभी वर्ब के अभिर्थियों के लिए यह प्रशनपत्र अनिवारिय होगा, जिसमें सभी अभिर्थियों को कम से कम पासिंग मार्स लाने होगे. परिक्षा में नेगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान रहेगा, लेकिन क्वाइलिफाइंग पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी. कक्षा एक से पांच तक प्राइमरी टीचर पद के लिए S-C-E-R-T का सिलेबस माननी होगा, वहीं कक्षा 9-10-11-12 में N-C-E-R-T का सिलेबस माननी होगा. परिक्षा पास करने वाले अभिरतियों का इंटर्व्यू नहीं लिया जाएगा. परिक्षा के पैटर्न को विस्तार से समझने के लिए लिंक के माधियम से डीटेल एडवर्टाइजमेंट को आप डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं. तो ये थी BPSC की तरफ से जारी नोटिफिकेशन के बारे में मोटा मोटी सुचना है. आसा करता हूँ इस से आपको इस वेकंसी के बारे में एक रफ आईडिया हो गया होगा. अगर आप इसके बारे में डीटेल में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट स्रिक्शन में बताएं. करियर और एजुकेशन से जूड़ी ऐसी वीडियो के लिए बने रहे हैं मेरे साथ रैपिट जूए में.